हेलो दोस्तों, welcome to my channel. इस वीडियो में हम करने वाले हैं नेक्स्ट convolution, convolution का एक क्वेश्चन दूसरे मेथड से, जो कि है Mathematical equation of convolution. देखिए, जो पहले क्या था वही काम करना है इसमें भी। हमारा जो convolution का फॉर्मूला होता है Y N equals to X N convolution H N क्या होता है, k equals to minus infinity to plus infinity X of k H of N minus k. ठीक है, अगर इसी एक्सप्रेस इसी को इसी सबमिशन को मैं ओपन कर देता हूँ तो वही हो जाती है मेरी Mathematical equation. अब तो बस क्या करना है, एन की वैल्यू पता लगानी है और कुछ नहीं। तो वाई एन की जो रेंज होगी कहाँ से कहाँ तक होगी, ये एन इक्वल्स टू जीरो, ये एन इक्वल्स टू जीरो। तो अपर अपर इसकी जो अपर रेंज होगी, अपर लो अपर या लो, पहले लोअर निकालते हैं, lower index of Y N कितना होगा, तो दोनों का लोअर लोअर ऐड कर देंगे, कितना आएगा, वो जीरो पे है, ये भी जीरो पे है। तो वाई एन जो शुरू होगा कहाँ से होगा, जीरो शुरू होगा, कहाँ तक जा, कहाँ तक के एलिमेंट आएंगे उसमें, कौन सी इंडेक्स तक, upper index of Y N क्या होगा, मैं अपर को पी से रिप्रेजेंट करता हूँ, तो ये एन इक्वल्स टू जीरो है, ये एन इक्वल्स टू वन, ये एन इक्वल्स टू टू, ऐसे n equals to one, n equals to two. अब देखो यार, ये टू तक गया, ये टू तक गया, तो टू प्लस टू यानी फोर। एन की जो रेंज है कहाँ से कहाँ तक आ गई, एन जो होगा कहाँ से कहाँ तक जाएगा, जीरो टू फोर। ठीक है, वाई का वाई वाला, तो पहले हम वाई जीरो कैलकुलेट करेंगे, फिर Y one, Y two, Y three, Y four, इस टाइप से। तो पहले कैलकुलेशन ऑफ वाई जीरो, ठीक है, तो वाई जीरो यानी n equals to zero put कर दो, तो n equals to zero put करूंगा तो वाई जीरो कितना हो जाएगा, इस वाली इक्वेशन में पुट करो, n equals to zero, k equals to minus infinity to plus infinity, x of k h कितना बचेगा, एच ऑफ माइनस के। ठीक है, n equals to zero put करने पे। अब देखो ये एन है, जब convolution करते हैं तो ये एक्स के बन जाएगा। ठीक है, ये अभी एन है उसमें, तो पहले मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे देखिए मैं इन दोनों दो सीक्वेंस को दोबारा से लिख रहा हूँ यहाँ पे, जैसे वहाँ पे एक्स टी को एक्स टू से रिप्रेजेंट करते थे ना, टू जीरो वन, अब ये के में रिप्रेजेंट हो चुका है। ठीक है, ये के इक्वल्स टू जीरो, ये के इक्वल्स टू वन और ये k equals to two. H of k कितना हो जाएगा, माइनस वन टू वन, ये k equals to zero, k equals to one, k equals to two, ठीक है। एरो यहाँ पे लगाता हूँ तो के इक्वल्स टू जीरो से इधर शुरू होगा। तो इसी इक्वेशन को ओपन करो, वाई जीरो इक्वल्स टू कितना आ जाएगा, <clears throat> मैं जीरो पहले बीच में जीरो लिखता हूँ, के इक्वल्स टू जीरो तो एच ऑफ जीरो, ठीक है। के इक्वल्स टू वन किया मैंने तो ये हो जाएगा एक्स वन, वो हो जाएगा एच ऑफ माइनस वन। अगला करूँगा x of two, h of minus two, तो एक्स की जो एच की है माइनस की वैल्यू आते जा रही है, क्या एच माइनस वैल्यू के लिए एग्जिट कर रहा है, जीरो सबके लिए, तो आगे लिखने की जरूरत नहीं, ठीक है। ऐसे एंड सो ऑन, ऐसे ही नेगेटिव वैल्यू के लिए लिखो k equals to minus one, और माइनस वन रखूंगा तो ये क्या हो जाएगा प्लस। क्या एक्स माइनस वैल्यू के लिए एग्जिट कर रहा है, एक्स माइनस की वैल्यू के लिए एग्जिट नहीं कर रहा, ठीक है, तो यहीं पे छोड़ देंगे इतना लिख के। तो हमारा x zero h zero, x zero की वैल्यू कितनी है टू, और एच जीरो की वैल्यू है कितनी माइनस वन। बाकी का देखो x one, x one, x one कितना है मेरा zero, h minus one again zero. ऐसे यहाँ पे एक्स माइनस वन जीरो है, एच वन कितना है टू, तो आगे के एलिमेंट इसलिए लिखने की जरूरत नहीं थी, तो ये कितना आ गया माइनस टू, ठीक है। तो कैलकु-, नेक्स्ट एलिमेंट कैलकुलेट करो ऐसे ही, calculation of y one, y one calculate करेंगे तो वाई वन इक्वल्स टू कितना हो जाएगा ये k equals to minus infinity to plus infinity x of k h one minus k. बस इसको ओपन करो और मल्टीप्लाई कर दो। पहले जीरो बीच जीरो शुरू करते हैं, जीरो पुट करते हैं के इक्वल्स टू, ठीक है, ये एच वन, नेक्स्ट वन रखो तो ये हो जाएगा एक्स वन, वो हो जाएगा एच जीरो। नेक्स्ट रखूंगा मैं, ये हो जाएगा एक्स टू, वो हो जाएगा एच माइनस वन। एच की वैल्यू अगेन नेगेटिव आने लगी, नेगेटिव के लिए एग्जिट करता है क्या कि एच नहीं है इसमें, ठीक है, नेगेटिव है ही नहीं तो आगे उससे कोई क्या लिखना। इधर लिखता हूं मैं एक्स माइनस वन एच, ये कितना हो जाएगा माइनस वन लगाऊंगा एच टू, एक्स, एक्स जो माइनस वन की माइनस की वैल्यू के लिए एग्जिट नहीं कर रहा तो आगे लिखने की कोई जरूरत नहीं, ठीक है, इतना ही छोड़ देंगे। यहाँ पे देखो x zero h, x zero की वैल्यू कितनी है टू, एच वन की वैल्यू है टू प्लस एक्स वन की वैल्यू जीरो, एच जीरो की भी वैल्यू कितनी है, एच जीरो की वैल्यू है माइनस वन, एक्स टू की वैल्यू है वन और एच माइनस वन है zero, x minus one again zero, तो ये जीरो हो जाएगा। तो वाई वन कितना आ गया हमारा फोर, ठीक है, वाई जीरो वाई, वाई वन निकाल लिया। ऐसे ही कैलकुलेट करो, वाई टू निकालो, Calculation of y two कितना हो जाएगा, n equals to two put करेंगे इक्वेशन में, k equals to minus infinity to plus infinity x of k h n minus k, n की जगह हो गया इस बार टू, तो वाई ऑफ टू कितना आ जाएगा, पहले जीरो शुरू करते हैं, ठीक है, के को के इक्वल्स टू जीरो किया तो एच टू आया, एक्स वन एच वन हो जाएगा, नेक्स्ट वन रखा, टू रखो तो कितना आएगा, एच जीरो आएगा, नेक्स्ट रखूंगा एक्स थ्री हो जाएगा आप, और वो कितना हो जाएगा एच माइनस वन, ठीक है, तो यहीं पे छोड़ सकते हैं, इधर एक्स माइनस वन हो जाएगा, ठीक है, अगर मैं रखता हूँ तो माइनस वन हुआ, वो कितना हो जाएगा थ्री, तो वही नेगेटिव वैल्यू आ रही है एक्स की, तो रखने की जरूरत नहीं, ठीक है, तो वो जीरो हो जाएंगे already. X zero H zero की मल्टीप्लाई करो तो एक्स जीरो एच जीरो की, एक्स जीरो था हमारा, देखो यहाँ पे देखो एक्स जीरो है हमारा कितना, एक्स जीरो है टू और एच टू है मेरा वन। यहाँ पे देखो मैं डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, एक्स जीरो था मेरा टू और एक्स एच टू है मेरा वन, इधर की तो सब जीरो होते आ रहे हैं एलिमेंट, ठीक है, plus x one h one, x one है मेरा जीरो, एच वन है two, plus x two, x two है वन, एच जीरो कितना है, एच जीरो है माइनस वन, बाकी के सब जीरो होते आ रहे हैं। ये कितना हो जाएगा टू, ये हो गया zero, two minus one, one आ गया, ठीक है, तो वाई टू आ गया वन। नेक्स्ट कैलकुलेशन ऑफ कितना वाई टू तक हो गया, वाई थ्री, ऐसे ही वाई थ्री के लिए बस इक्वेशन में बस वैल्यू लगाते आने हैं और कुछ नहीं करना, सबसे आसान है ये। एक्स के एच थ्री माइनस के, भाई इसको ओपन करो और वैल्यू की मल्टीप्लाई कर दो उसकी, वहाँ से देख के ये नहीं तो लिखो पहले एक्स, एक्स जीरो लिखा मैंने, नेक्स्ट क्या हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा एच ऑफ थ्री, यहाँ हो जाएगा नेक्स्ट वन रखा तो के इक्वल्स टू वन, तो ये हो जाएगा एच ऑफ टू, ये टू हो जाएगा, ये हो जाएगा एच ऑफ वन, नेक्स्ट क्या आ जाएगा एक्स ऑफ, ये हो जाएगा थ्री, ये हो जाएगा h of zero, next four रखूंगा, ये माइनस मान लगेंगे, <clears throat> माइनस में रखो तो ये एक्स माइनस वन हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा एच फोर, आगे कोई रखने का कोई मतलब नहीं बनता, ठीक है, नेगेटिव में जो वैल्यू आ रही है, एच फोर है ही नहीं, एक्स माइनस वन भी नहीं है, तो ये तो जीरो हो गया। X zero h three, h three exist करता है क्या, एच की जो रेंज है जीरो टू टू जाती है, ठीक है, तो ये भी जीरो हो जाएगा। Next x one h two, x one है मेरा जीरो, और एच टू है मेरा one. Next X two H two, X two H one, X two है मेरा, देखो वहीं पे जाके दोबारा से, एक्स टू है मेरा वन और एच वन है मेरा two. Next X three, X three exist नहीं करता वो जीरो, एच जीरो कितना, एच जीरो कुछ भी हो कोई मतलब नहीं उससे, वैसे ही जीरो हो गया ये, बाकी के सब जीरो होते चले आएंगे। तो वाई थ्री कितना आ गया मेरा, ये जीरो ये जीरो, यहाँ से टू बचा, केवल टू आ गया, ठीक है। इसी टाइप से ये वैल्यू मैं कैसे लिख रहा हूँ, ये देखिए ये वाली वैल्यू मैं यहाँ से देख देख के मल्टीप्लाई कर रहा हूँ। Next Y four, calculation of Y four, ये लास्ट एलिमेंट है, जीरो टू फोर गई थी एन की वैल्यू हम, रेंज हमारी, तो वाई फोर क्या हो जाएगा, Y four k equals to minus infinity to plus infinity x of k h four minus k. इसको ओपन करो, क्या आएगा, Y of four equals to, पहले मैं जीरो रखता हूँ तो x zero h four, x one h three, x two h two रखूंगा यहाँ पे, एच टू हो जाएगा, प्लस थ्री रखूंगा एक्स थ्री, तो एक्स थ्री ये एच वन हो जाएगा, एक्स फोर रखूंगा, एक्स फोर वैसे ही एग्जिट नहीं करता, एच जीरो, ठीक है, आगे लिखने की कोई जरूरत नहीं है, एक्स की वैल्यू जीरो से वहां तक ही जा रही है, एक्स माइनस वन और यहाँ पर कितना हो जाएगा एच फाइव, कोई एच फाइव है क्या हमारे एलिमेंट में, नहीं है, तो वाई फोर कहाँ आ गया, ये जीरो, एच फोर भी नहीं है, एच थ्री भी नहीं है, एक्स टू एच टू तो है, तो एक्स टू एच टू की लिखो, एक्स टू है वन और एच टू है, एच टू कितना, एच टू भी one, X three, X three again zero हो गया, ठीक है, एच वन है मेरा two, X four zero, H zero है माइनस वन, तो ये कितना आ गया, वन आ गया, ठीक है। तो सारे एलिमेंट आ चुके हैं। अब इस, इसको बस क्या करते हैं ना, वाई एन की फॉर्म में लिख देना। जो वाई जीरो आया था मेरा माइनस टू था, ठीक है, माइनस टू पे एरो बना देना। वाई वन आया था फोर, वाई टू आया, वाई टू आया था वन, वाई थ्री आया था टू और वाई सो वाई फोर आया मेरा वन, ठीक है, Y zero, Y one, Y two, Y three, Y four, इस टाइप से कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। जो भी क्वेश्चन आएगा इस टाइप से कर देंगे, काफी लेंथी प्रोसेस है, बड़ा क्वेश्चन आता है एग्जाम में जब भी आएगा, ठीक है। इस टाइप से करते हैं ना, ये टेन मार्क्स क्वेश्चन है लगभग, इस जितने भी ए, ए, उसमें और ज़्यादा एलिमेंट्स को पूछ सकता है थोड़ा और बड़ा करने के लिए, इससे ज़्यादा नहीं आएगा, ठीक है। इस वीडियो में इतना ही और थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।